नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, हम लोग सामान्य हिंदी का अध्ययन कर रहे थे और सामान्य हिंदी के अंतर्गत आज की इस वीडियो में हम लोग अध्ययन करेंगे विशेषण का। यानी कि अक्सर हमने एग्जाम में देखा है कि जहां भी व्याकरण से प्रश्न पूछे जाते हैं वहां पे एक से दो प्रश्न जरूर विशेषण का पूछा जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग बहुत ही आसान भाषा में विशेषण को समझने का प्रयास करेंगे। विशेषण यानी कि इंग्लिश ग्रामर में जिसे हम लोग Adjectives के रूप में जानते हैं। यहाँ पे इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे विशेषण के अर्थ व परिभाषा की, साथ ही साथ विशेष क्या होते हैं, प्रविशेषण किसे कहते हैं और विशेषण के कितने प्रकार होते हैं। अक्सर एग्जाम में हमने देखा है कि एक सिंपल सा क्वेश्चन यही पूछ लेता है कि विशेषण कितने प्रकार के होते हैं, या फिर कोई वाक्य दिया जाएगा उसमें पूछेगा कि इसमें कौन सा प्रविशेषण है या कौन सा विशेष्य है और कौन सा शब्द विशेषण है। तो ये सभी टॉपिक जो है इस वीडियो में आपको क्लियर कर दिए जाएंगे। तो सबसे पहले अगर हम लोग देखते हैं अर्थ की बात करते हैं कि विशेषण का अर्थ क्या होता है, तो ऐसे शब्द जो किसी की विशेषता बताते हों उनको, यानी कि विशेषता बताने वाले शब्द को विशेषण कहते हैं। अब ये विशेषता किसकी बताते हैं, तो यहाँ पे अगर परिभाषा देखें तो वह शब्द जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेषण कहते हैं। इसके पिछले वीडियो में हम लोगों ने देखा था संज्ञा क्या होती है, सर्वनाम क्या होता है। संज्ञा जो होती है किसी वस्तु, व्यक्ति या भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं और संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। ये हम लोगों ने पिछली वीडियो में देखा था। लेकिन जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हों उनको विशेषण कहते हैं, जिसे हम लोग इंग्लिश ग्रामर में एडजेक्टिव के रूप में पढ़ते हैं। तो यहाँ पे सबसे बड़ी बात जो होती है वो है प्रविशेषण क्या है और विशेष्य क्या है। अर्थ और परिभाषा तो नॉर्मली एग्जाम में हमारे नहीं पूछी जाती है, लेकिन परिभाषा जानना जरूरी है कि वह शब्द जो संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताता है विशेषण कहलाता है। अब एक एग्जाम्पल लेते हैं, वहां से हमें बातें समझ में आएंगी। यहाँ लेते हैं कि सीता बहुत बुद्धिमान लड़की है। अब इस पूरे वाक्य में अगर आपको बताया जाए कि इसमें जो है आपको विशेषण कहाँ पे है, विशेष्य क्या है, प्रविशेषण कहाँ है, तो यहाँ पे देखेंगे सीता क्या है, एक संज्ञा है। सीता क्या है, संज्ञा है। बुद्धिमान क्या है, विशेषण है। हमने कहा संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्द क्या होते हैं, विशेषण होते हैं। बुद्धिमान क्या बता रहा है, सीता की विशेषता बता रहा है कि सीता जो है बुद्धिमान है, तो ये क्या हो गया, विशेषण हो गया।
और यहाँ पे एक चीज देखेंगे कि जिसकी विशेषता बताई जाए, यानी संज्ञा या सर्वनाम में जिसकी भी विशेषता बताई जाए उसे विशेष्य कहते हैं। यानी कि सीता जो है संज्ञा है तो यही क्या है, विशेष्य है। यानी कि विशेषण शब्दों द्वारा जिस संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताई जाती है उसे विशेष्य कहते हैं। तो यहाँ पे क्लियर हो गया कि जिसकी विशेषता बताई जाएगी वो विशेष्य है, और जिस शब्द से जो है किसी संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताई जाएगी उसको विशेषण कहेंगे। अब आगे हम लोग देखें प्रविशेषण क्या होते हैं। प्रविशेषण का अर्थ हुआ कि विशेषण की विशेषता बताने वाले शब्द। अगर प्रविशेषण की जो है परिभाषा देखें तो ऐसे शब्द जो विशेषण की भी विशेषता बताते हों उनको प्रविशेषण कहते हैं। इंग्लिश ग्रामर में इसे हम लोग एडवर्ब के रूप में पढ़ते हैं। यानी कि प्रविशेषण क्या होते हैं, एडवर्ब होते हैं जो कि विशेषण की भी विशेषता बताते हैं। तो इस वाक्य में अगर देखें तो सीता बहुत बुद्धिमान लड़की है, तो यहाँ पे बहुत शब्द क्या है, ये बुद्धिमान की भी विशेषता बता रहा है, यानी बुद्धिमान विशेषण है, लेकिन यहाँ पे क्या बता रहा है कि बहुत बुद्धिमान, यानी कि बुद्धिमान की भी विशेषता बता रहा है, तो ये क्या हो गया, प्रविशेषण। प्रविशेषण यानी कि इस पूरे वाक्य में अगर देखा जाए तो सीता जो है एक विशेष्य है, बुद्धिमान शब्द विशेषण है, और बहुत जो लगा है ये क्या है, प्रविशेषण है। तो ऐसे वाक्य देके एग्जाम में अंडरलाइन करके पूछता है कि जैसे इस वाक्य में दे दिया गया कि यहाँ बहुत के नीचे तो बहुत क्या है, ऑप्शन में आपको मिलेगा कि विशेष्य है, विशेषण है या फिर प्रविशेषण है। तो इस प्रकार से तीन चार वाक्य एग्जाम्पल मिलेंगे, उदाहरण मिलेंगे, तो वहाँ पे जो है हमें सिलेक्ट करना होता है। आगे और भी एग्जाम्पल हैं जिसके माध्यम से हम उसको समझते हैं। यहाँ पे देखिए हमने एक एग्जाम्पल लिखा है कि राम बहुत तेज दौड़ता है। अब इस वाक्य में आप हमारे साथ निकालिए कि कौन सा विशेष है, कौन सा विशेषण है। तो यहाँ पे देखेंगे राम क्या है, संज्ञा है, तो संज्ञा क्या होती है, विशेष से होती है, जिसकी विशेषता बताई जाए वो क्या है, विशेष से हो गया, क्योंकि ये संज्ञा है। बहुत तेज दौड़ता है, यानी कि संज्ञा की विशेषता क्या हो गई, तेज। तो यहाँ पे जो तेज है ये हो गया विशेषण, विशेषण। और बहुत, बहुत तेज का मतलब क्या हो गया कि तेज की भी विशेषता बता रहा है बहुत शब्द, तो ये हो गया प्रविशेषण, प्रविशेषण।
तो जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताए वो विशेषण, और जो विशेषण की भी विशेषता बताए वो प्रविशेषण। और जिस शब्द की, जिस संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताई जा रही हो उसे विशेष्य कहते हैं। तो ये तीनों शब्द जो है आपको क्लियर हो गया होगा। संज्ञा सर्वनाम पहले से पता है, विशेष्य क्या है और प्रविशेषण क्या है। अब आगे हम लोग देख लेते हैं कि विशेषण के प्रकार कौन-कौन से हैं। चलिए इसको मिटाते हैं। दोस्तों विशेषण जो है हमने चार प्रकार के होते हैं, चारों लिख लिए हैं। एक है, पहला है सार्वनामिक विशेषण, दूसरा है गुणवाचक विशेषण, तीसरा है संख्यावाचक विशेषण और चौथा है परिमाणवाचक विशेषण। अब एक एक करके इसको हम लोग समझ लेते हैं। मेनली अगर आपसे पूछा जाए विशेषण कितने प्रकार के होते हैं तो चार प्रकार के होते हैं। सबसे पहला अगर देखते हैं सार्वनामिक विशेषण। नाम से ही पता चल रहा है कि ऐसे शब्द, ऐसे शब्द जो सर्वनामिक शब्द हों, जैसे सर्वनामिक शब्द हम लोगों ने देखा था यह, वह, ये, वे, कोई, कहाँ, ये सभी सर्वनामिक शब्द हैं। और जब इन शब्दों के सहायता से किसी संज्ञा की विशेषता बताई जाती हो तो वो सर्वनामिक विशेषण कहलाते हैं। जैसे एग्जाम्पल अगर हम लोग देखते हैं तो जैसे हम कहें कि यह पेन मेरी है, या फिर कहें कि वह घर मेरा है। अब इसमें हम लोग को पता है कि यह, वह, ये सब क्या है, सर्वनामिक शब्द है। लेकिन जब ये किसी संज्ञा की विशेषता बताते हों तो ये सर्वनामिक विशेषण हो जाते हैं। जैसे पेन जो है संज्ञा है, घर जो है संज्ञा है, ये किसी संज्ञा के पहले, ये संज्ञा है, संज्ञा के पहले प्रयोग हो रहे हैं तो ये क्या हो जाएंगे, सर्वनामिक विशेषण हो जाएंगे। लेकिन अगर यही किसी संज्ञा के बीच में प्रयोग होते हैं, यानी संज्ञा इनके तुरंत बाद नहीं आती है, तब जो है ये क्या हो जाएंगे, सर्वनाम हो जाएंगे। जैसे यहाँ पे क्या है कि यह जो है एक सर्वनामिक विशेषण है, वह क्या है, एक सर्वनामिक विशेषण है। लेकिन अगर यहीं पे कहा जाए कि वह मेरा घर है, अगर इसी वाक्य को बदल दिया जाए कि वह मेरा घर है, अब यहाँ पे पूछा जाए कि वह क्या है, तो वह यहाँ पे सर्वनाम है, ठीक है, यहाँ पे सर्वनामिक विशेषण नहीं है क्योंकि ये संज्ञा के तुरंत बाद नहीं आ रहा है, यहाँ पे ये संज्ञा की विशेषता नहीं बता रहा है।
यहाँ पे संज्ञा की विशेषता बता रहा है? नहीं बता रहा है। लेकिन यहाँ पे जो है संज्ञा की विशेषता बता रहा है कि वह घर, यह पेन, यानी किसी एक विशेष पेन की बात हो रही है, किसी इस पेन की एक प्रकार की विशेषता हो गई कि यह पेन मेरी है, यानी कि जो यहाँ पे यह सर्वनामिक शब्द प्रयोग किया गया है ये विशेषण के रूप में प्रयोग किया गया है। लेकिन अगर कहा जाए कि वह मेरी पेन है तो यहाँ पे पेन की विशेषता नहीं हो जाएगी, वो क्या, वह क्या हो जाएगा, सर्वनाम हो जाएगा। जैसे यहाँ पे हमने बदला है कि वह मेरा घर है, तो वहाँ पे ये वह जो है ये, ये किसी संज्ञा की विशेषता नहीं बता रहा है, तो यहाँ पे ये हो जाए, जाएगा सर्वनाम। लेकिन यहाँ पे अगर बात की जाए कि वह मेरा, यानी संज्ञा के पहले आ रहा है, संज्ञा की विशेषता बता रहा है, तो ये हो जाएगा विशेषण। इसको ध्यान में रखेंगे, ठीक। तो इस प्रकार से जितने भी शब्द होते हैं जो किसी संज्ञा की विशेषता बताते हैं, और ख़ास तौर पे ऐसे शब्द जो सार्वनामिक शब्द हैं, जो सर्वनामिक शब्द हैं वो सभी सर्वनामिक विशेषण में आते हैं। अब चलिए दूसरा देख लेते हैं, गुणवाचक विशेषण क्या होते हैं। इसको हम मिटा देते हैं। गुणवाचक विशेषण में ऐसे शब्द जो किसी संज्ञा या सर्वनाम के गुण की विशेषता बताते हैं, वो गुण चाहे अच्छा हो चाहे बुरा हो, यानी कि रंग, रूप, आकार, इन सब की बारे में बात करने वाले जो शब्द होते हैं वो गुणवाचक विशेषण के अंतर्गत आते हैं। जैसे एक एग्जाम्पल इसका हम लोग लिख लेते हैं, इसको मिटा देते हैं। राम अच्छा लड़का है। अब यहाँ पे क्या हो गया, एक गुण हो गया, किसका, राम का, कि राम अच्छा लड़का है। श्याम बहुत बेईमान लड़का है। बेईमान क्या हो गया, एक प्रकार का गुण हो गया। तो ये सभी गुणवाचक विशेषण होते हैं। राम यहाँ पे संज्ञा है तो ये विशेष्य हो गया। इसका जो विशेषण है क्या हो गया, अच्छा, गुणवाचक विशेषण है। अच्छा, भला, बुरा, रंग में बता दिया कि काला, लाल, नीला, पीला, ये सब एक प्रकार की विशेषता हो गई और किस प्रकार की गुणवाचक विशेषता हो गई। तो ये सभी क्या हो जाएगा, गुणवाचक विशेषण हो जाएगा। आगे हम लोग संख्यावाचक देख लेते हैं। संख्यावाचक बहुत ही आसान है कि जहाँ पे संख्या का बोध हो, अब उसमें कुछ निश्चित संख्या होगी, कुछ अनिश्चित संख्या भी हो सकती है। जैसे दस आदमी जा रहे हैं, जा। अब यहाँ पे संख्यावाचक जो है विशेषण हो गया दस। किसकी बता रहा है? आदमी, यानी कि संज्ञा की। हमने क्या कहा था कि संज्ञा या सर्वनाम की ही विशेषता बताते हो, ऐसे शब्द वही विशेषण हो गए। तो यहाँ पे दस क्या है? आदमियों की एक प्रकार की विशेषता हो गई कि दस आदमी जा रहे हैं, निश्चित जो है संख्या हो गई। तो यहाँ पे जो संख्यावाचक विशेषण दो प्रकार के होते हैं, एक निश्चित संख्यावाचक, एक अनिश्चित संख्यावाचक। तो ये निश्चित संख्यावाचक विशेषण हो गया, दस आदमी जा रहे हैं। अब जैसे अनिश्चित संख्यावाचक में हम लोग संख्यावाचक विशेषण अगर देखते हैं तो जैसे कई लोग आ रहे हैं।
निश्चित संख्या हैं।
अब यहाँ पे देखेंगे कई जो है लोग के पहले लगा है, यानी संज्ञा के पहले लगा है, तो ये क्या हो गया, एक प्रकार से अनिश्चित हो गया। यहाँ पे संख्या निश्चित नहीं है कि कितने लोग हैं, तो अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण हो गया। अगर निश्चित संख्या दी है तो निश्चित संख्यावाचक, अनिश्चित संख्या है तो अनिश्चित संख्यावाचक। परिमाणवाचक देखते हैं हम लोग, नेक्स्ट उदाहरण देखते हैं परिमाणवाचक विशेषण। परिमाणवाचक विशेषण का मतलब हो गया कि ऐसे विशेषण वाले शब्द जो किसी एक परिमाण का बोध कराते हैं। जैसे मुझे थोड़ी सी चाय दे दो, मुझे थोड़ी चाय दे दो। अब इस में देखेंगे कि क्या है, थोड़ी चाय संज्ञा है, संज्ञा के पहले क्या लगा, थोड़ी चाय या थोड़ा पानी, तो ये क्या हो गया, परिमाण का बोध करा रहा है। इस संज्ञा के परिमाण का बोध करा रहा है थोड़ी शब्द, इसलिए यहाँ पे ये परिमाणवाचक विशेषण हो जाएगा। तो इस प्रकार से देखेंगे तो चार प्रकार के विशेषण हैं जिनको समझना बहुत ही आसान है। मेनली समझना क्या है कि विशेष्य क्या है और प्रविशेषण क्या है। एग्जाम्पल जो भी दिए गए हैं इनसे आप आगे बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आपको विशेषण समझ में आया होगा। विशेषण अगर ये समझ में आया हो, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका धन्यवाद।